नमस्कार, Pahad Prabhat देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं कौशल सेठ। आज का दिन बहुत ही खास है क्योंकि आज savan का पहला सोमवार है। वैसे तो हर सोमवार भगवान शिव की उपासना के लिए अच्छा माना जाता है, लेकिन सावन के सोमवार का अपना अलग महत्व है। सावन का महीना भगवान शिव की उपासना का महीना होता है। श्रावण मास के सोमवार बहुत ही सौभाग्यशाली माने जाते हैं। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने से सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। लिहाजा ABPGanga इस मौके पर आपको Uttrakhand से भी शिव भक्ति के रंग रंग दिखा रहा है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं, दक्षेश्वर महादेव मंदिर हरिद्वार का और मोटेश्वर मंदिर काशीपुर का, जहां सावन के पहले सोमवार के दिन श्रद्धालु अपने आराध्य भगवान शिव को जल चढ़ाने पहुंचे। हालांकि इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया। ये पहला मौका होगा जब सावन के सोमवार पर शिव मंदिरों में भीड़ ज्यादा नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि कोरोना काल चल रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लोग यहां जल चढ़ाने पहुंचे हैं। मंदिरों में भगवान शिव का जलाभिषेक किया जा रहा है। सावन के सोमवार को भगवान शिव को जल चढ़ाने का खास महत्व होता है। और अब आपको सीधे देहरादून लेकर चलते हैं, जहां हमारे संवाददाता रवि कैंतुरा हमारे साथ जुड़ गए हैं। रवि, इस बार कोरोना काल में काफी तस्वीर बदली हुई है। सावन का आज पहला सोमवार है। देहरादून में किस तरह से श्रद्धालु अपने आराध्य को जलाभिषेक करने पहुंचे हैं?
जी बिल्कुल, देखिए आज sawan का पहला सोमवार है और जिस तरीके से Uttrakhand तो देवभूमि है, यहाँ पर कण कण में जो है भगवान विराजमान है, लेकिन जिस तरीके से जो लंबी लंबी कतारें मंदिरों में लगती थी वो कहीं देखने को नहीं मिल रही है।
जी जी।
ये पूरा कोरोना का असर है।
हम्म जी।
हर एक क्षेत्र में कोरोना ने इस तरीके से जो है अपना कहर बरपाया इस बार कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो आहत हुई हैं। धार्मिक भावनाएं भी जो लोगों की जो श्रद्धालु पहुंचते थे अपनी आस्था को लेकर वो भी कहीं ना कहीं जो है कम हुई हैं। लोग इस चीज़ से भी परहेज कर रहे हैं, अपने घरों में पूजा अर्चना कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग मंदिरों तक भी पहुँच रहे हैं, जलाभिषेक कर रहे हैं, लेकिन मूर्तियों को नहीं छूना है। इसके साथ ही साथ सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखना है, मास्क पहनकर आना है, ये तमाम चीज़ें हैं। उसके बाद ही श्रद्धालु जो है मंदिरों में आ रहे हैं। देहरादून का एक जो यहाँ पर जो शिव मंदिर है जहाँ पर तमाम भीड़ होती थी, लेकिन अब मैं एक थोड़ा सा दिखाऊं अपने दर्शकों को कि उतनी भीड़ तो आपको नज़र नहीं आएगी, लेकिन कुछ लोग हैं जो अपनी आस्था के चलते मंदिरों में आ, आ गए हैं और यहाँ पर जो है पूजा अर्चना कर रहे हैं।
जी।
और जो भी यहाँ पर व्यक्ति भीतर आ रहा है उसको मास्क पहनना अनिवार्य है। आप देखेंगे कि सभी लोगों ने मास्क जो है पहने हुए हैं। और उसके बाद जो अगर आप सामने भी देखेंगे तो ये लिखा हुआ भी है मंदिरों पर जो है बाकायदा नोटिस लगे हुए हैं कि मूर्तियों पर जो है हाथ लगाना प्रतिबंधित है, उनको ना छुएं, क्योंकि जो कोरोना काल है उसमें जो है किस तरीके से पूरी एहतियात बरतनी है और आस्था को भी अपना जो है उन सब चीज़ों को भी आगे बढ़ना है।
हम्म जी
कुछ लोग यहाँ पर पहुँचे हैं, उनसे बात करते हैं। सर, जिस तरीके से जो भीड़ रहती थी मंदिरों में, आप लोग फिर भी आए हैं, कितना असर इस बार जो sawan का पहला सोमवार पहले थे, आज क्या लग रहा है?
इस बार तो भीड़ बहुत ही कम है, मतलब कि अस्सी परसेंट का फ़र्क है, बीस परसेंट ही आ रखे हैं। और इस टाइम कोरोना को देखते हुए एहतियात के तौर पे लोग जो मंदिरों में आ रहे हैं वो मास्क लगा कर ही आ रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे हैं। हम भी मंदिर डेली आते हैं पर हम मूर्तियों को हाथ नहीं लगाते हैं, हम दूर से जलाभिषेक करते हैं। और हमारी तो शंकर भगवान से सावन के पहले सोमवार में यही प्रार्थना है कि हे शंकर भगवान, इस संसार से, इस समाज से ये जो कोरोना महामारी फैली है इसका आज से ही अंत होना शुरू हो जाए और सब पर आपका आशीर्वाद आए।
यानी कि जो लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं उन लोगों का यही कहना है कि आज वो आ, भोलेनाथ से ये प्रार्थना कर रहे हैं कि जिस तरीके से कोरोना काल चल रहा है उसमें जो है वो अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें और सब कुछ ठीक हो जाए।
जी
तो यहाँ पर जो तमाम मंदिर हैं देहरादून के, खास तौर पर जो शिवालय कहे जाते हैं, वो आज बंद रखे गए हैं।
जी
उसकी वजह यह है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, फिर सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो ऐसे में जो आप, आप जो कुछ गिने चुने मंदिर हैं वहाँ पर ही लोग आ पा रहे हैं।
जी
जो शिवालयों में भीड़ रहती थी, टपकेश्वर महादेव की बात करें, शिव मंदिर मसूरी रोड की बात करें, तो वो भीड़ जो है आज नहीं मिलेगी।
जी
लेकिन यहाँ पर किस तरीके की व्यवस्थाएं हैं, यहाँ पर बाल पंडित हैं हमारे साथ जो इस मंदिर पर रहते हैं, किस किस तरीके से आप लोगों ने इस बार जो है जो श्रद्धालु यहाँ पर पहुँच रहे हैं उन लोगों को तक, क्योंकि कोरोना काल में तमाम एहतियात भी बरत रहे हैं।
यहाँ पे यहाँ पे जो भी भगत श्रद्धालु मंदिर में आ रहे हैं वो सर्वप्रथम सैनिटाइज सैनिटाइज कर रहे हैं, अपने हाथों को धो रहे हैं और मास्क पहन के ही मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं। इस प्रकार से सभी श्रद्धालुओं श्रद्धालुओं की मनोकामना पूर्ण हो। जो इस काल में को, जो कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन इस काल में सभी श्रद्धालुओं की मनोकामना भगवान शंकर पूरी करें हैं। और जो भी भगत यहाँ पे आ रहे हैं, श्रद्धालु यहाँ पे आ रहे हैं, वो पूरे नियम के साथ मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं और सभी हमारा पूरा सहयोग कर रहे हैं। मंदिर पर मंदिर समिति के सभी सदस्यों का सहयोग पूरे श्रद्धालु कर रहे हैं। पूरे तन मन धन से पूरे तरीके से पूरे सभी श्रद्धालु मंदिर में आ रहे हैं। और सभी श्रद्धालु जो भी है कि शिवलिंग पे नियम नियम नियमावली के अनुसार ही जलाभिषेक कर रहे हैं, दुग्ध अभिषेक कर रहे हैं। तो सभी श्रद्धालु अपने श्रद्धालुओं की मनोकामना पूर्ण करे भगवान शंकर। धन्यवाद।
बिल्कुल, और एक चीज़ मैं और बता दूं कि यहाँ पर जो है मंदिरों में ये भी कोशिश की गई है कि जो बुजुर्ग लोग हैं और जो छोटे बच्चे हैं वो मंदिरों में ना आए, और कोशिश की जाए कि ऐसे लोग जो है अपने घरों में ही पूजा अर्चना करें।
जी बिल्कुल बिल्कुल काफ़ी एहतियात बरता जा रहा है। ये पहली बार है जिस जो अब मंदिरों में सावन पर पहले सोमवार के दिन भीड़ नहीं नजर आ रही है।
लेकिन कुछ लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं पूरी एहतियात के साथ।
बहुत शुक्रिया रवि आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। हरिद्वार में हर साल सावन के महीने में शिव मंदिरों में जलाभिषेक करने के लिए श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है, लेकिन इस कोरोना काल में रंग कुछ अलग है।
इस बार श्रद्धालुओं की संख्या में कमी आई है। कनखल के दक्षेश्वर महादेव मंदिर में श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए मंदिर प्रबंधक और पुलिस प्रशासन ने कोरोना को देखते हुए कड़े प्रबंध किए हैं।
श्रावण का महीना श्रवण नक्षत्र के लिए प्रसिद्ध महीना है और श्रवण नक्षत्र से श्रावण मास का प्रारंभ होता है। श्रावण मास में भगवान शिव के ऊपर चूँकि मस्तक पे गंगा विराजमान है, इसलिए भगवान शिव पे गंगा जल और रुद्राभिषेक, दुग्ध दही पंचामृत से बिल्वपत्र शहद इत्यादि से भगवान की स्तुति और पूजा करने का शास्त्रों में वर्णन है।
काशीपुर से भी हम आपको सावन के मौके पर मोटेश्वर महादेव मंदिर की तस्वीरें दिखाते हैं। मंदिर में सावन के पहले सोमवार के दिन शिव भक्तों की उमड़ी भीड़, वहीं कोरोना के चलते सुरक्षा का भी खास ख्याल रखा गया। बिना मास्क लगाए मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। इस बार शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए विशेष व्यवस्था भी की गई है। तो काशीपुर की ये तस्वीरें हैं जहां मोटेश्वर मंदिर में शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। दूर से ही लोग जो जलाभिषेक करेंगे वो भगवान शिव तक पहुंचेगा। सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया है।
देखिए, श्रावण के कृष्ण पक्ष से प्रतिपदा से श्रावण शुरू होता है और शिवमयी इस समय सत्ता जो है ब्रह्मांड की वो शिव को मिल जाती है। भगवान विष्णु जो है वो शयन करने के लिए चले जाते हैं और नगर नगर में, गांव गांव में जहाँ भी हमारे शिव भक्त हैं और शिवलिंग हैं वहाँ पर श्रावण की पूजाएं प्रारंभ हो जाती हैं। कोरोना काल है, इसलिए जो विशेष व्यवस्थाएं हैं मंदिरों में वो की गई हैं। दूर से ही गर्भगृह में जाने प्रवेश बंद कर दिया गया है। दूर से ही ऐसी व्यवस्था की गई कि आप जल के पात्र जो है आपने लाइए और जो वहाँ रखे हुए कलश हैं उनमें डालिए तो आपका जल जो है भगवान शंकर को साक्षात आपके सम्मुख चढ़ जाएगा।
और इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, देश में फिर बढ़ा है कोरोना मरीजों का आंकड़ा। तो आपको बता दें पिछले चौबीस घंटे में चौबीस हजार दो सौ अड़तालीस नए मरीज सामने आए हैं। बड़ी खबर, देश में फिर बढ़ा है कोरोना मरीजों का आंकड़ा। चौबीस घंटे में चौबीस हजार दो सौ अड़तालीस नए मरीज आए हैं। एक दिन में चार सौ पच्चीस मरीजों की संक्रमण से मौत हुई है। तो लगातार बड़ी खबर बता रहे हैं, देश में अब तक कुल छह लाख सत्तानवे हजार चार सौ तेरह कोरोना मरीज हो गए हैं। पिछले चौबीस घंटे में चौबीस हजार से ज्यादा केस सामने आए हैं। एक दिन में चार सौ पच्चीस मरीजों की संक्रमण से मौत हो गई है और देश में अब तक कुल आंकड़ा छह लाख सत्तानवे हजार चार सौ तेरह हो गया है। इसमें एक्टिव केस दो लाख तिरपन हजार दो सौ सतासी और जो ठीक हुए हैं वो चार लाख चौबीस हजार चार सौ बत्तीस हैं। तो देश में कोरोना का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है।
आगे बढ़ते हैं, कोटद्वार के दुगड्डा ब्लॉक के जमरगड्डी में आज सुबह बादल फट गया। बादल फटने से इलाके में भारी नुकसान हुआ, जिसमें ग्रामीणों के खेत खलिहान बह गए। एक शख्स की गौशाला और मुर्गी बाड़ा बह गया। जैसे ही बादल फटने से पानी गांव की ओर तेजी से आया तो लोग अपने घरों को छोड़कर भाग गए, जिससे एक बड़ी अनहोनी से ग्रामीण बच गए। हालांकि जब पानी कम हुआ तो ग्रामीणों ने राहत की सांस ली। वहीं ग्रामीणों में प्रशासन के खिलाफ आक्रोश है। ग्रामीणों का कहना है कि प्रशासन को सूचना देने के बाद भी कोई अधिकारी और कर्मचारी उनकी सुध लेने नहीं आया। जमरगड्डी गांव मुख्य सड़क से दो किलोमीटर दूर है और ये पैदल का रास्ता है, इसलिए कोई अधिकारी भी यहां आने से कतराते हैं। और तस्वीरें आप देखिए, बादल फटने के बाद किस तरह की तस्वीरें यहां नजर आ रही हैं।
सुबह छः बजे के लगभग बादल फटा, जिसके कारण हमारे गांव में नुकसान हो रखा है। और ये दो परिवार हैं, ये अचानक सुबह साढ़े छः बजे इन्होंने मतलब अपने घर छोड़ के दूसरे गांव में भाग गए। जब इन्होंने फ़ोन किया तो हम हमने सभी अधिकारियों को फ़ोन किया, लेकिन हमारे गांव में अभी तक कोई अधिकारी नहीं पहुंचा। और नुकसान जैसे ये इनका खेत है और उनका मुर्गी बाड़ा है, ये सौर ऊर्जा की लाइट है, पुल है, बगीचा है, ये इतना नुकसान हो रखा है इनका।
नैनीताल के खैरना में कोसी नदी में दर्दनाक हादसा हो गया। यहां कोसी नदी पार कर रही दो महिलाएं पानी के तेज बहाव में बह गईं। ये महिलाएं जंगल से घास काटकर वापस लौट रही थीं। इसी दौरान पहाड़ों में हुई भारी बारिश से नदी का जलस्तर बढ़ गया। फिलहाल एस डी आर एफ ने एक महिला का शव रेस्क्यू कर निकाल लिया है। वहीं एक और महिला की तलाश अभी भी जारी है।
जैसे कि धार्मिक स्थान पे घटना हुई है तो मॉर्निंग में तीन महिलाओं के बहने की सूचना थी, जिसमें एक की बॉडी अभी बरामद कर ली गई है और हमारी एस डी आर एफ की टीम अभी वर्तमान में यहाँ काम कर रही है मौके पे और दो लोगों के लिए खोजबीन अभी जारी है।
उधर तेज बारिश की वजह से श्रीनगर गढ़वाल में अलकनंदा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ गया है, जिसकी वजह से एक शख्स नदी के तेज बहाव के बीच फंस गया। पुलिस को तुरंत सूचना मिलने पर एस डी आर एफ की टीम भी मौके पर पहुंची और शख्स को बचाने में जुट गई। एस डी आर एफ और जल पुलिस ने इस शख्स को बचा भी लिया।
ये हमारे द्वारा जो है यहाँ मौके पे जल पुलिस की टीम, एस डी आर एफ की टीम बुलाई गई, तो उनके उसके द्वारा जो है राफ्ट के माध्यम से इसको जो है टापू से सुरक्षित निकाल के किनारे ले आया गया है।
ये व्यक्ति था कौन सा?
ये काफ़ी टाइम से इसके बारे में कोई ऐसा मानसिक रूप से कुछ विकसित टाइप का व्यक्ति है और काफ़ी टाइम से ऐसी सिरकोट श्रीनगर में जो है मांग देख के खाता है और इसके एक टांग भी जो है एक टांग से अपाहिज है।
पिथौरागढ़ के मुनस्यारी तहसील में शनिवार से हो रही भारी बारिश के कारण जनजीवन बुरी तरह प्रभावित हुआ है। यहाँ के तल्ला जौहर क्षेत्र के नाचनी भैंसकोट मोटर मार्ग पर पहाड़ों से लगातार मलबा गिर रहा है, जिससे सड़कें बंद हो गई हैं। पैदल चलने का रास्ता तक नहीं बचा है। और नदी के बहाव की आप आवाज सुन सकते हैं, कितना तेज इस नदी का बहाव है। भारी बारिश के चलते पूरा जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मुनस्यारी तहसील में शनिवार से भारी बारिश हो रही है। पिथौरागढ़ के मुनस्यारी तहसील की ये तस्वीरें हैं। तो वहीं बागेश्वर में भी बारिश मुसीबत बन गई है। तेज बारिश से बागेश्वर में सरयू गोमती नदी का जलस्तर बढ़ गया है। लगातार हो रही बारिश ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं, जिससे आपदा विभाग भी अलर्ट मोड पर है। वहीं बारिश की वजह से कई सड़कें भी बंद हो गई हैं। कोटद्वार में मानसून की पहली बारिश ने प्रशासन की पोल खोल दी है। पहली बारिश में ही ये हाल है कि कोटद्वार का बस अड्डा तालाब बन गया है और बस अड्डे के अंदर बाहर पानी भरा हुआ है। आलम यह है कि कई कोई भी जगह ऐसी नहीं बची है जहां पानी ना भरा हो। तो इन तस्वीरों को देखकर समझिए कि कोटद्वार में क्या कुछ हाल है। प्रशासनिक लापरवाही है। पानी निकासी का इंतजाम ना होने के चलते सड़क पर नदी बह रही है, बस अड्डा डूब गया है, पता ही नहीं चल रहा है कि कहां सड़क है और कहां बस अड्डा।
इतना ही कहेंगे कि कोटद्वार को जो है भगवान भरोसे छोड़ दिया गया है। यहाँ किसी किस्म का कोई देखभाल नहीं है, जिससे आम जनता इसलिए परेशान है। हमारे रोडवेज का बस अड्डा हो, चाहे हमारा झंडा चौक हो, चाहे हमारे जो है गली मोहल्ले गोविंद नगर हो, कमर कमर तक पानी बह रहा है। लोग परेशान हैं, घरों के अंदर पानी घुस रहा है, डबल बेड तक डूब चुके हैं। अब प्रशासन को चाहिए कि इसकी मतलब सुध लें और इतना बढ़िया काम करें जिससे आम जनता को परेशानी ना हो।
इधर रुद्रपुर नगर निगम के मेयर रामपाल सिंह ने रुद्रपुर की जनता से माफी मांगी है। मेयर का कहना है कि मानसून ने दस्तक दे दिया और नगर निगम लॉकडाउन के चलते सही से नालों की साफ सफाई नहीं कर पाया, जिसकी वजह से मुख्य बाजार सहित कई क्षेत्रों में नाली चोक होने के चलते जलभराव की स्थिति पैदा हो गई है। उन्होंने कहा कि वो क्षेत्र की जनता से माफी मांग रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में मानसून से पहले ही नगर निगम पूरी तैयारी कर जलभराव की स्थिति से लोगों को निजात दिलाने का काम करेगा।
क्योंकि लगातार हमारी सफाई चल रही है और हम प्रयास कर रहे हैं कि भाई किसी भी तरीके से कहीं पर भी जल भराव की स्थिति ना हो। लेकिन इसके बावजूद भी मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा आपके मीडिया के माध्यम से कि जो आज के हालात हैं, इन हालातों में ये हम कहें कि हम हंड्रेड परसेंट जल भराव नहीं होगा तो कह पाना संभव नहीं होगा, क्योंकि बाज़ार की जो स्थिति है या बाकी जगह जहाँ जल भराव के पॉइंट्स थे, हमारी पूरी एक्सरसाइज थी उन पर हम चाह रहे थे मानसून से पहले निपटा दें, लेकिन क्योंकि चार महीने का लॉकडाउन का टाइम था और इस बीच कोई भी काम नहीं हो पाया है, इसलिए इस बार मैं पूरे अपने नगरवासियों से क्षमा चाहूँगा कि।
एक छोटे से ब्रेक लिए रुक रहे हैं, फौरन वापस लौटते हैं।
आप देख रहे हैं ABPGanga, खबर आपकी, जुबां आपकी।
वीको टर्मरिक क्रीम, इसमें है हल्दी और चंदन के गुण जो कील मुहासे दूर करे और दे नेचुरल सुंदरता। वीको टर्मरिक क्रीम, चौबीस कैरेट सौंदर्य दे सोने जैसा निखार।
सिगरेट की तलब तो उठेगी, उसे कंट्रोल करो निकोटेक्स के साथ। डब्ल्यू एच ओ की मानो, सिगरेट छोड़ो, कोरोना वायरस से बचो। हमें यकीन है आप पे। निकोटेक्स।
अब पढ़ने के लिए नया कंप्यूटर भी मिलेगा और डोसे के लिए नया पैन भी, क्योंकि अपनी दुकान में मिलेंगे आपकी ज़रूरतों के सारे सामान पूरी हिफाजत के साथ। बताइए क्या चाहिए? अमेज़ॉन, आपकी अपनी दुकान।
महर्षि अमृत कलश तिरपन जड़ी बूटियों की सिनर्जी से बना सुपर रसायन है, जिस पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के रिसर्च और क्लिनिकल ट्रायल्स हुई हैं। ये इम्यूनिटी बढ़ाता है और आपको तनाव मुक्त रखता है। आप अंदर से तंदुरुस्त और मजबूत बने रहते हैं।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और रुख करते हैं एक बड़ी खबर का। देहरादून से ये बड़ी खबर आ रही है। आज से दुधारू पशु क्रय कार्यक्रम की शुरुआत होगी। बड़ी खबर देहरादून से, आज से दुधारू पशु क्रय कार्यक्रम की शुरुआत होगी। सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत इस कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। सुबह ग्यारह बजे डोईवाला के दूधली में ये कार्यक्रम होगा। दोपहर बारह बजे पौधारोपण का कार्यक्रम भी है, जिसमें सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत शिरकत करेंगे। तो बड़ी खबर देहरादून से बता रहे हैं, आज पशु क्रय कार्यक्रम की शुरुआत होगी।
हरिद्वार में कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक ने बीजेपी नेता नरेश शर्मा को जमकर फटकार लगाई। दरअसल मदन कौशिक ने अधिकारियों और अपने तमाम कार्यकर्ताओं सहित पार्षदों की बैठक बुलाई थी। बैठक में पार्षदों ने बताया कि कुछ नेता वाहवाही लूटने के लिए बिना किसी को बताए नई नई योजनाओं का उद्घाटन खुद ही जाकर कर देते हैं और वाहवाही लूटने के लिए सोशल मीडिया में फोटो भी डाल देते हैं। जिसके बाद मदन कौशिक ने पहले तो उनके पास बैठे बीजेपी नेता नरेश शर्मा को फटकार लगाई और उनसे सवाल किया कि बिना अधिकारियों के किसी भी कार्य का उद्घाटन आप कैसे कर सकते हैं।
कल भाई संजय वहां जाओ तुम अपने, तो तुम्हारी भी गलती है। अरे दोनों इंजीनियर तीनों खड़े करे हमें पता नहीं, तो तुम या तो जनता को धोखा दे रहे हो वहां जाकर या पार्षद को नारा लगा रहे हो। भाई तुम सारे इंजीनियर तुम्हारे सामने मना कर रहे हैं हमने कराया नहीं उद्घाटन, फिर कैसे कर दिया तुमने उद्घाटन?
उद्घाटन तो हमने किया ना जी।
भाई तुम जब विभागीय अधिकारी नहीं हो, वो कह रहे वहां लाइन पड़ ही नहीं सकती,
हाँ, अब विभागीय अधिकारी तो ये है नहीं है, ये तो ये बताएंगे ना जी।
तो इनको ले गए तो ये इन पर डलवाते भी इतने दिन से।
अब ये तो ये बताएंगे, इनसे कल डलवा लेते हैं इन्हीं से।
कल भाई संजय वहां जाओ तुम अपने आप, और यह लाइन अगले तीन चार दिन में शुरू होते हुए मुझे सब सूचना मिलनी चाहिए।
हमारे संवाददाता इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। रोहित, वाहवाही लूटने के चक्कर में कहीं ना कहीं महंगा पड़ गया मदन कौशिक ने जिस तरह से फटकार लगाई है नरेश शर्मा को, अब क्या कुछ सफाई दी है इन्होंने?
मैं बताना चाहूंगा, हरिद्वार में शहरी विकास मंत्री ने पालिका सभासद के के साथ साथ शहर के गणमान्य लोगों के साथ बैठक ले रहे थे, जहां पर नरेश शर्मा जो मंत्री जी के दूसरे हाथ माने जाते हैं हरिद्वार में, उन्होंने पिछले दिनों एक कई गोले का उद्घाटन कर दिया, जहां पर उद्घाटन तो कर दिए मगर कभी उन्होंने किसी अधिकारी को नहीं बुलाया ना।
जी। हम्म हम्म हम्म
जब इस मामले जब अधिकारी से पूछा गया है काम हुआ या नहीं हुआ, कहाँ है, तो फिर पता लगा कि अधिकारी मंत्री ने पूछा अधिकारी से भाई कहाँ कब हुआ ये, तो अधिकारियों का कहना है कि हमें तो मालूम नहीं है कब इसका उद्घाटन हो गया और कब इस पर काम शुरू होना। जिसको लेकर शहरी विकास मंत्री जी नरेश शर्मा को भड़क पड़े।
लेकिन
उनका कहना है कि जब उद्घाटन करना था या आपने अधिकारी को लेकर क्यों नहीं गए, आपने कैसे कर लिया, इसको लेकर मंत्री जी नरेश शर्मा को भड़क पड़े।
हम्म तो नरेश शर्मा ने अपनी सफाई में कुछ दलील दी है, क्योंकि ये तो बहुत बड़ी एक तरह से लापरवाही कही जाएगी कि योजना का उद्घाटन कर दिया और अधिकारियों को पता तक नहीं है।
नरेश शर्मा का कहना है कि अब भविष्य में इस प्रकार का कोई होगा तो अधिकारी के लिए जैसे मंत्री जी ने कहा है वैसे उसका पालन किया जाएगा।
जी बहुत शुक्रिया।
और अभी वो कैमरे के आगे।
चलिए, बहुत शुक्रिया रोहित आपका तमाम जानकारी के लिए। तो भाजपा नेता नरेश शर्मा को फटकार लगाई है मदन कौशिक ने, अधिकारियों के बिना ही उद्घाटन करने पहुंच गए थे नरेश शर्मा।
गलती है, अरे दोनों इंजीनियर तीनों खड़े करे हमें पता नहीं, तो तुम या तो जनता को धोखा दे रहे हो वहां जाकर या पार्षद को।
पूर्व सी एम हरीश रावत ने त्रिवेंद्र सरकार के सोशल मीडिया में निगरानी को गलत बताया। उन्होंने कहा कि वो सरकार के इस कदम की घोर निंदा करते हैं। ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में कुठाराघात है। उन्होंने कहा कि प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पहले से ही लगाम लगाई जा चुकी है। ऐसे में कोई भी अपनी बात सोशल मीडिया पर रख सकता था। सरकार अब उस पर भी बैन लगा रही है, जो सरासर गलत है।
ये देश के लिए बहुत खतरनाक है। आप सं, जो संवाद के माध्यम हैं उन पर को नियंत्रण में रखना चाहते हैं और पहले से ही आप बहुत आर्म ट्विस्टिंग कर रहे हैं। आपने प्रिंट और आ, आ, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पहली बार ये संबोधन सुन करके दुख होता है। गोदी मीडिया आदि जैसे बड़े दुखद संबोधन है, बड़े घृणित संबोधन है। और अब आप सोशल मीडिया को भी उसी तरीके के आरोपों के दायरे में लाना चाहते हैं। मुझे सरकार के ये जो कुप्रयास हैं, मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ।
Uttrakhand में अधिकारी जनप्रतिनिधियों की बात ही नहीं सुनते, ये आरोप यहां लगते रहते हैं। लेकिन मुख्य सचिव उत्पल कुमार सिंह ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि वो जनप्रतिनिधियों की प्रतिष्ठा का ख्याल रखें, उनका फोन तुरंत उठाएं। अब इस पर राजनीति भी तेज हो गई है। इस मुद्दे पर सत्ता पक्ष की अपनी दलील है तो विपक्ष के लिए सरकार पर यह निशाना साधने का मौका है।
देखिए, प्रोटोकॉल में सबके लक्ष्मण रेखाएं तय हैं और चूँकि मैं प्रोटोकॉल मंत्री भी हूँ तो कभी भी जनप्रतिनिधियों का अपना एक अलग प्रोटोकॉल होता है और प्रशासनिक अधिकारियों का अलग होता है। प्रशासनिक अधिकारियों को ये हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि वो नेता नहीं है और मुझे लगता है कि जब ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे तो कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
ऐसा देखिए, ऐसा नहीं है। ये घुड़सवार घोड़े को किस तरह उसकी लगाम पर वो पकड़ने का काम करता है और लगाम कितनी उसके कंट्रोल में, ये घुड़सवार पे डिपेंड करता है, ये घोड़े पे नहीं करता। तो निश्चित रूप से अफसरशाही जो है वो घोड़ा है और राजनीतिक जो सत्ता पक्ष है वो घुड़सवार है। अब घुड़सवार को जानना चाहिए कि वो घोड़े को किस किस डायरेक्शन में ले जाए।
चिट्ठियों से कहीं किसी को सम्मान मिला करता है? चिट्ठियों से सम्मान मिलता है? ये अफसर अरबी घोड़ा हैं, ये अपने सवार को पहचानते हैं। सवार अनाड़ी है तो नीचे गिराते हैं, दुलत्ती मारते हैं। सवार ठीक ठाक है तो ठीक सवारी करने देते हैं। यहाँ तो सारे अनाड़ी बैठे हुए हैं। जब साफा लपेट करके नब्बे दिन प्रदेश का मुखिया घर में बैठ जाएगा तो समझ जाएगा चीफ सेक्रेटरी भी और सारे सेक्रेटरी की क्या है, इनके अंदर मटेरियल क्या है। तो इसलिए भैया चिट्ठियों से कहीं सम्मान नहीं मिला करता, सम्मान योग्यता से मिलता है, सम्मान विद्वता से मिलता है, सम्मान प्रशासनिक क्षमता से मिलता है।
मसूरी में रविवार सुबह कार खाई में गिरने से पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता राजीव प्रताप रूडी के समधी समधन की मौत हो गई। हादसे में उनकी बेटी और कार का ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया। यह हादसा देहरादून मसूरी किमाड़ी रोड पर हुआ था। मसूरी देहरादून किमाड़ी रोड संकीर्ण संक्रिय होने के चलते कई जगह पर क्षतिग्रस्त है। सड़क किनारे पैराफिट या क्रॉस बैरियर नहीं है। इस मार्ग पर हो रहे हादसों की मुख्य वजह सड़क किनारे पैराफिट और क्रॉस बैरियरों का ना होना है। अगर सड़क किनारे क्रॉस बैरियर होते तो काफी हद तक किमाड़ी मार्ग पर हो रहे हादसों को रोका जा सकता था। वहीं इस पर सी ओ मसूरी नरेंद्र पंत का कहना है कि इस संबंध में जल्द उच्च अधिकारियों के साथ वार्ता कर किमाड़ी मार्ग पर क्रॉस बैरियर लगवाए जाएंगे। और बड़कोट से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, जहां सत्रह दिन बाद ग्रामीणों का धरना खत्म हुआ है। गांव तक सड़क पहुंचाने की मांग को लेकर ये ग्रामीण धरने पर बैठे थे और सत्रह दिन बाद अब ग्रामीणों ने यह धरना खत्म किया है। बड़कोट से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सत्रह दिन से धरने पर थे कवाड़ी और कुंड गांव के ग्रामीण। यमुनोत्री विधायक के आश्वासन के बाद इन्होंने धरना खत्म किया है। बड़कोट से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सड़क गांव तक सड़क पहुंचाने की मांग को लेकर ये सत्रह दिन से ग्रामीण धरने पर बैठे थे और अब इन्होंने धरना खत्म कर दिया। यमुनोत्री विधायक ने आश्वासन दिया है उनकी मांग पर ध्यान देने का और इसके बाद अब इन ग्रामीणों ने अपना धरना खत्म किया है।